Hello YouTube family, welcome to my channel Vinod kitchen Hindi में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक रेसिपी chicken pyaz ke pakode. तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने इसको बनाने के लिए लिए हैं तीन सौ ग्राम चिकन के बड़े दो पीस। आप चाहे तो दुकान से बोनलेस चिकन ले सकते हैं। हमने चिकन को घर पे लिया है और घर पे ही बोन से अलग करेंगे। धो करके अच्छे से रख लें। अब हम इसको स्लाइस में कट करना है, बहुत पतला पतला करके। देखिए इस तरह से, जो कि प्याज और चिकन के पीस बराबर होने चाहिए इस तरह से। देखिए पतला करना है, बिल्कुल पतला, गोल नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से काट लें एक एक करके। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार रेसिपी होने वाली है। दोस्तों वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए चिकन को हमने इस तरह से काट लिया है, आप भी इसी तरह से काट लें। अब हम इसको एक बाउल या परात में ले लेंगे। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, घर पे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी होती है। देखिए हमने इसको एक बाउल में डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन पतले स्लाइस में कटे हुए प्याज। देखिए प्याज को इसी तरह से काटना है, बहुत छोटा नहीं करना है। स्लाइस में काटें और स्लाइस को सभी को पीस को अलग कर लें हाथ से। दोस्तों अब हम इसमें डाल रहे हैं हरी मिर्च, पाँच से छः बारीक हरी मिर्च, थोड़ा सा पुदीना और थोड़ा सा धनिया, फ्रेश धनिया काट करके डालें इसमें। और साथ ही हम अब इसमें डालेंगे कूट करके घर पे रखा हुआ मसाला। ये मसाला कैसे रेडी किया है ये मैं आपको वीडियो में आगे बताता हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक, नमक स्वाद के अनुसार डालें, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और हमने थोड़ा सा लिया है चाट मसाला, आधा चम्मच, उससे थोड़ी खटास आएगी। अब हम इसमें डालेंगे दोस्तों बेसन। हमने चार से पाँच चम्मच बड़े चम्मच के बेसन की ज़रूरत पड़ेगी। बेसन ध्यान रहे एक साथ नहीं डालना है, आपने थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और आप चाहे तो इसमें थोड़ा लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने पानी नहीं डालना है, हाथ से अच्छे से मिक्स करना है इसको। देखिए सेम इसी तरह से अच्छे से मिक्स करना है। देखिए हमने इसमें मसाला थोड़ा सा और ऐड किया है बाद में। मसाले के बारे में जैसे कि मैं आपको बताया, आगे वीडियो में बताता हूँ कैसे रेडी करना है। होममेड मसाला है। तो इस तरह से मिक्स कर लें। देखिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, कोई भी पार्ट मिस ना करें, नहीं तो बाद में बोलेंगे अच्छा नहीं बना था। तो इस तरह से देखिए अच्छे से इसको मिक्स करें। और हम इसको बेसन थोड़ा और डालेंगे क्योंकि बेसन कम लग रहा है। थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक ही साथ नहीं डालना है, जितना आपको ज़रूरत लगे उतना डालना है। कैसा करना है आप वीडियो को देखते रहे, आगे आपको मालूम पड़ जाएगा। तो देखिए इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसके मसाले सभी अच्छे से मिक्स होने चाहिए। तो दोस्तों अब इसमें थोड़ा सा हम कस्तूरी मेथी का यूज़ कर रहे हैं। अब कस्तूरी मेथी को डाल करके थोड़ी देर ऐसे मिक्स करके छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट। उससे जो भी है मसाले बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा बाद में। और फ्राई करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चिकन भी थोड़ा हो जाएगा। अब हमने लिया है बहुत सारा तेल। तेल को कढ़ाई में बहुत अच्छे से गर्म कर लें पहले। तो देखिए इस तरह से उबाल आना चाहिए। डालने के बाद आप गैस का फ्लेम कम कर सकते हैं क्योंकि फर्स्ट में तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपके ये पकौड़े कढ़ाई में चिपकने लगेंगे और खुलने लगेंगे। इस तरह से एक एक करके सावधानी के साथ इसमें डाल लें। इस चीज़ का ध्यान रखें, सभी पकौड़े एक ही टाइम में ना डालें, उतना ही डालें जितना कि तेल में डूब जाए और एक आपस में ना चिपके। इस चीज़ का खास ध्यान रखना है अपने। तो जैसे ही दो मिनट हो जाए तो आप इसका साइड पलटें। ये देखिए कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपका है, कलर भी एक साइड बहुत अच्छे से आ गया है। साइड सभी का चेंज करें इस तरह से और फिर से दो मिनट दो दूसरा साइड को भी पका लें। देखिए अभी हमारा तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है तो आप इसमें आराम से छोड़ सकते हैं। अगर तेल फुल हाई होगा तो पकौड़े बहुत जल्दी जलने लगेंगे और अंदर से चिकन जो है अच्छे से पक नहीं पाएगा। इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखें। इसको आप शाम के नाश्ते में, सुबह में बना सकते हैं, साथ में स्नैक्स के लिए बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो देखिए हमारे पकौड़े का कलर बहुत अच्छे से आ गया है। हम अब इसको निकाल के एक प्लेट में रखेंगे एक छन्नी के मदद से। अब हम इसको छन्नी के मदद से निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है।
बहुत ही क्रंची बने हैं, जैसे सोचा था वैसे बने हैं। इस तरह से सभी को निकाल लें और ध्यान रहे इसमें जो छोटे टुकड़े प्याज के हैं इसको भी निकाल के हटा दें, नहीं तो सेकेंड टाइम में जल जाते हैं। तो इसी तरह हम बाकी पकौड़ों को भी डाल लेते हैं। दोस्तों ये वो मसाले हैं जो हमने कूट करके डाले हैं। दोस्तों बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है, घर पर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी बन जाती है और साथ ही बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है। तो देखिए हमारा सेकंड वाला भी जो है बनकर रेडी होने वाला है। कलर बहुत अच्छे से चेंज हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि इसको निकालने के बाद हमने फिर से इसको डीप फ्राई करना है ठंडे होने के बाद। देखिए अब हम इसको भी निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छा कलर आया है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसको अब निकाल लेते हैं। ध्यान रहे आपने भी इसी तरह से निकाल लेना है। इसके जितने प्याज के छोटे टुकड़े तेल में बचे हैं उनको निकाल लेंगे। अब हम इसको फिर से एक बार तेल में डालने वाले हैं। तो देखिए हमारा पकौड़ा बन के रेडी हो गया है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को शेयर और वीडियो को लाइक करें। हम मिलते हैं अगले वीडियो में।